जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सागर गुप्ता, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज हम कवर करेंगे सेकंड मई के CURRENT AFFAIRS, यहाँ पे जानेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, और अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये सीरीज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। हाल ही में कौन सी कंट्री ज्वाइन करने वाली है international climate action in civil aviation from 2027? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो वो है अपना प्यारा भारत। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि कौन से ईयर में ज्वाइन करने वाली है फ्रॉम 2027, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये। अगर मैं बात करूँ I C A O, I C A O international civil aviation organisation और कॉर्सिना, कॉर्सिना क्या है? कॉर्सिना है उसी की एक body carbon offsetting and reduction scheme, CORSIA, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। Plus L T A G, L T A G, ये तीनों जो ज्वाइन करने वाली है फ्रॉम 2027, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अगर मैं आपसे बात करूँ आई सी ए ओ, आई सी ए का हेडक्वार्टर बहुत बार आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? इसका हेडक्वार्टर है मॉन्ट्रियल कनाडा में, ठीक है। बहुत सारे लोगों को इसका हेडक्वार्टर पता ही होगा, तो इसका हेडक्वार्टर है मॉन्ट्रियल कनाडा में। और अगर मैं बात करूँ ये थ्री फेजेस में इसको ज्वाइन करेगा अपना प्यारा भारत, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, है ना। और ये किसने, ये जो मीटिंग चेयर्ड की गई वो किसने चेयर्ड की गई? ज्योति, ज्योति आदित्य राय सिंधिया जी ने, जो कि अपने सिविल एविएशन मिनिस्टर भी हैं, ठीक है। तो ये बस दो तीन पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा आईआईटी डेवलप कर रहा है computational tool to detect cancer causing tumours in brain and spinal cord. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट टाइम अपन ने बहुत सारे आईआईटीज के बारे में पढ़ा था, बट एक भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिला। शायद CAPF में आपके एग्जाम्स में देखने को मिल सकता है। जैसे अपन ने, आ, सिंधुजा के बारे में पढ़ा था, सिंधुजा वन के बारे में, अपन ने इसके, आ, आर्टिफिशियल हार्ट के बारे में पढ़ा था आईआईटी कानपुर से। अब इस बार कौन सा आईआईटी न्यूज़ में आया है वापस? आईआईटी मद्रास, ठीक है। आईआईटी मद्रास डेवलप कर रहा है कंप्यूटेशनल टूल जिससे डिटेक्ट कर पाएगा वो cancer causing tumours in brain and spinal cord. जो स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन में ट्यूमर होता है जिससे कैंसर हो जाता है, तो ये क्या करेगा, आईआईटी, आईआईटी मद्रास ने एक डेवलप किया है कॉम्प्यूटेशनल टूल जिससे डिटेक्ट करवाएगा, कर पाएगा वो कि इससे ही कैंसर हो रहा है आपको, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। The tool is freely accessible and was primarily developed to identify driver mutation, ठीक है। ड्राइवर म्यूटेशन से वो पता लगाएगा, ये उसकी प्रोसेस वगैरह है, इसमें अपन इतना डीप में नहीं जाएंगे, बट आपको ये ध्यान रखना है, cancer causing tumour in the brain and spinal cord जिसने टूल डेवलप किया है वो है आईआईटी मद्रास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में which Indian origin based writer based UK set to receive BAFTA fellowship, ठीक है। बाफ्टा की ये फेलोशिप दी जाती है तो ये किसको दी गई है, ये इंडियन ओरिजिन है इसलिए ये नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इनका नाम है मीरा सायाल। मीरा सायाल ये एक रिनाउंड एक्टर हैं और राइटर हैं ऑफ इंडियन ओरिजिन, तो ये आपको ध्यान रखना है। इनको best known for television shows such as Goodness Gracious Me, ठीक है, उसके लिए जाना जाता है। बट आपको ये ध्यान रखना है मीरा सायाल जो रिसेंटली न्यूज़ में थी और उन्हें बाफ्टा की फेलोशिप मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, science 20 conference will be held in which state UT. जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भारत के पास है, तो इस टाइप से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं कि कहाँ पे कौन सी मीटिंग होने वाली है, और इस टाइप की मीटिंग्स आपसे एग्जाम्स में पूछी भी जाती है। जैसे कि इस बार क्वेश्चन आया था वासुदेव कुटुंबकम, ठीक है, ये कौन सी जगह से लिया गया है, उसमें दिया गया था ऋग्वेदा, महावेदा, सारे ये वेदास दिए हुए थे, अथर्ववेद, और वो लिया गया था महाउपनिषद से, ठीक है। बहुत सारे लोगों को पता ही होगा, ये बहुत इजी क्वेश्चन पूछा गया था। और अगर मैं बात करूं ये जो साइंस 20 कहाँ पे हो रही है, ठीक है, कहाँ पे होने वाली है, तो ये होने वाली है लक्षद्वीप का एक आइलैंड है जिसका नाम है बेनगरम आइलैंड, ठीक है। मैंने ये क्वेश्चन भी इसलिए लिया है क्योंकि ये देखिए आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा बेनगरम आइलैंड, ठीक है, जो हाल ही में न्यूज़ में था, वो कहाँ पे, लक्षद्वीप, पौंडीचेरी, तमिलनाडु, केरला, इस टाइप से आपसे ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो आपको क्या लगाना है, आपको लगाना है लक्षद्वीप। अगर मैं बात करूं छोटे-छोटे आइलैंड का समूह है लक्षद्वीप, 36 आइलैंड्स हैं टोटल लक्षद्वीप में, 36, 36 आइलैंड्स हैं लक्षद्वीप में, जिसमें आप सबको पता होगा जैसे कि मिनिकॉय, ठीक है, मिनिकॉय तो आप सबने सुना होगा, कावरती भी आपने सुना होगा, ठीक है, और अगाती, अगाती नहीं सुना होगा आपने, अगाती बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, अगाती और बेनगरम, बेनगरम ये जो आइलैंड है वो किसका पार्ट है, वो है लक्षद्वीप का, ठीक है। तो इस टाइप से थोड़े छोटे-छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इनकी वाटर बॉडीज भी पूछी जाती हैं, कौन से रीजन में ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो वो सब चीज़ें आप मैप के थ्रू देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी आईएनएस पार्टिसिपेट कर रही है आसियान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज 2023? जैसे कि आपको पता है आसियान, आसियान में टो-, टोटल कंट्रीज कितनी है, टोटल कंट्रीज हैं टेन, टेन कंट्रीज हैं यहाँ पे, और जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, हेडक्वार्टर है जकार्ता में, ठीक है, जकार्ता में जिसका हेडक्वार्टर है, और इसमें टोटल 10 कंट्रीज हैं। और इसमें भारत की तरफ से कौन पार्टिसिपेट कर रहा है, ये भारत की तरफ से पार्टिसिपेट कर रहे हैं आईएनएस I N S Satpura, ठीक है, I N S Satpura plus I N S Delhi, ठीक है। तो ये दोनों नाम आप ध्यान रखेंगे, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है I N S से, ठीक है। और ये एक्सरसाइज कब से कब स्टार्ट होगी? मई सेकेंड से मई एट्थ तक ये एक्सरसाइज चलने वाली है, तो ये आपको ध्यान रखना है, है ना। और बस इसमें और कुछ तो आपको जानना नहीं है। अब एक चीज़ और मैं बताता हूँ, ये एक्सरसाइज कहाँ पे होगी, ठीक है। दो फेजेस में होगी ये, ठीक है, टू फेजेस में होगी। एक तो इसका हार्बर फेज और एक सी फेज। हार्बर फेज कहाँ पे होगा? चंगी नेवल बेस, ठीक है, चंगी, चंगी नेवल बेस आपसे पूछा जा सकता है चंगी नेवल बेस के बारे में। और ये जो सी फेज होगा वो होगा साउथ चाइना सी में, ठीक है, साउथ चाइना सी में होगा सी फेज, ठीक है। इतना क्लियर है आपको। अब अगर मैं आपसे बात करूं, ठीक है, I N S Satpura, I N S Satpura एक मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, इंडिजीनियसली डेवलप्ड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है। और I N S Delhi एक स्टील्थ गाइडेड फ्रिगेट है। तो ये आपको दोनों चीज़ पता होना चाहिए। तो इसका आंसर है I N S Satpura, जिसने हाल ही में पार्टिसिपेट करने वाली है एशियान ASEAN India maritime exercise 2023। Next question देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और ये आर्टिकल 142 में बताया गया है। तो थोड़ा सा एक डिस्कस कर लेते हैं पॉइंट्स। फॉर एग्जांपल ए और बी एक कपल है और इन दोनों के बीच में एक दरार आ चुकी है, एक ब्रेकडाउन हो चुका है उनके रिलेशंस में। तो इससे क्या किया गया, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर आप छः, अगर आप नहीं रहना चाहते हो और आपकी रिलेशन नहीं चलना चाहती है तो बिना कोई आपको फैमिली कोर्ट रेफर किए गए, बिना कोई आपको सिक्स मंथ का टाइम दिए गए, हम लोग आपको जो डाइवोर्स है वो ग्रांट कर देंगे, ठीक है। ये आर्टिकल 142 के अंडर ये इसको लाया गया। तो ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी पॉलिटी के रिगार्डिंग पूछा जा सकता है, क्योंकि आर्टिकल 142 अब रिसेंटली न्यूज़ में आ चुका है। तो वन आर्टिकल 142 क्या है आप मुझे कमेंट में बताएंगे। ये सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है, इतना मैं बता सकता हूँ। आप मुझे थोड़ा डिटेल में बताएंगे आर्टिकल 142 क्या है, अगर आपने पॉलिटी अच्छे से पढ़ी है तो, ठीक है। तो इसमें बस आपको और कुछ नहीं जानना है, कंप्लीट जस्टिस दिया जाएगा फॉर कपल्स जो ट्रैप्ड हो जाते हैं in the bitter marriages for by granting. तो ये सब चीज़ें आप मैं आपको नहीं पढ़ना है, बस आपको ये देखना है कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसने एक डिसीजन लिया, उसमें आर्टिकल 142 को इनेक्ट किया गया है, तो वो अंडर अंडर आर्टिकल 142 में बताया गया है, ठीक है। इसमें अब भी कुछ पैरामीटर्स आगे सुप्रीम कोर्ट बताएगा, तो उसके बाद जो भी न्यूज़ आती है मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, poet Maria Stepanova wins Leipzig book prize 2023, कौन सी कंट्री से ये बिलोंग करती हैं, ठीक है। पहले तो आपको ये भी पता होना चाहिए लेपिजिंग प्राइज अगर आपसे पूछ लें, जैसे एबल प्राइज, ठीक है, फॉर एग्जांपल एबल प्राइज होता है, एबल प्राइज किसके लिए होता है, ये होता है मैथमेटिक्स के लिए, ठीक है, मैथमेटिक्स के लिए होता है। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लें कि लैप लाइप्जिंग, लाइप्जिंग जो प्राइज है वो किसके लिए, वो होता है बुक्स के लिए, ठीक है, बुक्स एंड ऑथर्स के लिए होता है ये प्राइज, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और इनकी जो बुक थी, ठीक है, इनकी जो नोवेल थी वो, अ, नॉमिनेट भी हुई थी बुकर प्राइज इन 2021 में, और ये कहाँ की है, ये है रशिया की, ठीक है। तो ये एक पॉइंट आप ध्यान रख सकते हैं। और इन्हें मिला है लाइपजिग बुक प्राइज 2023। देखिए, अ, CDS हुआ, UPSC हुआ, तो अजीब टाइप के क्वेश्चंस आपसे फ्रेम हो जाते हैं अवार्ड से रिलेटेड जो आपने सुने भी नहीं होते हैं, ठीक है। तो desire to learn क्या कर रहा है आपको पता है कि हर एक CURRENT AFFAIRS को आपके सामने रखेगा वो चीज़ और बताएगा कि इंपॉर्टेंट है और क्या है और कौन सा क्वेश्चन इसमें फ्रेम हो सकता है या नहीं हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं world tuna day. World tuna day कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो वर्ल्ड टूना डे सेलिब्रेट किया जाता है सेकेंड ऑफ मई को, ठीक है। अभी तक अगर मैं बात करूं मई में हम अपन ने स्टार्ट किया है तो फर्स्ट ऑफ मई को सेलिब्रेट किया जाता है लेबर डे, ठीक है। फर्स्ट ऑफ मई को सेलिब्रेट किया जाता है लेबर डे, और फ-, महाराष्ट्र और गुजरात का फाउंडेशन डे भी सेलिब्रेट किया जाता है फर्स्ट ऑफ मई को। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अगर आपसे पूछ लें कि टूना, ठीक है, tuna is the variety of, ये है क्या, टूना है क्या है, तो टूना फिश है, ठीक है। इस टाइप से क्वेश्चंस आपसे पूछा जा सकता है, वो डिपेंड करता है क्या क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, और आपसे यही पूछा जा सकता है वर्ल्ड टूना डे कब ऑब्जर्व किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रिसेंटली अभिलाष टोमी, ठीक है, Indian sailor commander Abhilash Tomy retired, हाल ही में इनने, अ, रिकॉर्ड कायम किया, ठीक है। एक रेस होती है जिसे हम बोलते हैं गोल्डन ग्लोब रेस, ठीक है, ये एक नॉन स्टॉप, अ, रेस होती है अराउंड द वर्ल्ड, ठीक है, अराउंड द वर्ल्ड, और ये 236 डे में ये कंप्लीट की गई रेस, और ये फाइनली फर्स्ट इंडियन बने जिनने शायद ये रेस कंप्लीट की। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कौन है इंडियन जिनने अभी रिसेंटली गोल्डन ग्लोब रेस को कंप्लीट किया गया, तो वो हैं अभिलाष टॉमी, और ये सेकंड आए हैं, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, अभिलाष टॉमी ने रिसेंटली कंप्लीट की है गोल्डन ग्लोब रेस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, विच जापानी टेबल टेनिस प्लेयर अनाउंस द रिटायरमेंट। हाल ही में ये जापान की प्लेयर है कासुमी इशिविका, ठीक है, ये 3 बार मेडल जीत चुके हैं, कॉन्सेक्यूटिव ओलंपिक मेडल जीत चुकी हैं, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं और इनने अपना रिटायरमेंट को अनाउंस किया। तो अगर आपसे पूछ लें डायरेक्ट कि कासुमी इशिविका, ठीक है, ये कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो ये हैं टेबल टेनिस से रिलेटेड और ये हैं जापान से, ठीक है। और इंडिया के बेस्ट प्लेयर टेबल टेनिस से एक ही नाम याद आता है, शरद कमल, ठीक है। शरद कमल अगर आपसे पूछ लें कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो ये है टेबल टेनिस से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अभी रिसेंटली ओवरटेक कर दिया है कौन से कंट्री को और बन चुका है यूरोप का टॉप रिफाइनरी सप्लायर, ठीक है। तो सऊदी अरेबिया को हाल ही में भारत ने ओवरटेक कर दिया, सरपास कर दिया है और बन चुका है यूरोप का टॉप रिफाइनरी सप्लायर। और ये रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च की गई? कैपलर, ठीक है, कैपलर के द्वारा ये रिपोर्ट लॉन्च की गई। और अगर आपसे डायरेक्ट पूछ सकते हैं कि भारत ने हाल ही में किसको ओवरटेक करा और बन चुका है यूरोप का टॉप रिफाइनरी सप्लायर, तो आपका जवाब होगा सऊदी अरेबिया। और इस टाइप से भी पूछ सकते हैं हाल ही में कौन यूरोप का टॉप रिफाइनरी सप्लायर बना, तो वो है अपना प्यारा भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded as the King Charles third award. हाल ही में ये अवार्ड दिया गया, ये किसको दिया गया? ये एक संस्कृत स्कॉलर हैं, ठीक है, इनका नाम है डॉक्टर एम एन नंदा कुमारा, ठीक है। इस टाइप से क्वेश्चंस देखो डायरेक्ट मिलते हैं, अगर प-, पता है तो आप सही लगा दोगे, अगर नहीं पता है तो स्किप कर दोगे, और अगर गलत लगा दोगे तो आप डेफिनेटली नेगेटिव मार्किंग लेके आओगे, ठीक है। तो इस टाइप के छोटे-छोटे से अपन को क्वेश्चन पढ़ना है, ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, बस एक नाम याद रखना है, डॉक्टर एम एन नंद कुमार को किंग चार्ल्स थर्ड का अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने हाल ही में रिलीज की एक रिपोर्ट जिसका नाम है प्रमोटिंग माइलेट्स इन डाइट, ठीक है। ये रिपोर्ट आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन में पूछी जाएगी कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने रिपोर्ट को लॉन्च किया गया। तो ये लॉन्च किया गया किसने, रिलीज किया गया नीति आयोग के द्वारा, ठीक है, नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया। अगर मैं आपसे बात करूं, ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं, जैसा मैंने आपसे कल क्वेश्चन पूछा गया था, इंडिया में प्रोड्यूस होते हैं nine commonly known traditional millets, जैसा कि आप सबको पता है 2023 is the year of millets, ठीक है, इंटरनेशनल ईयर ऑफ माइलेट्स। तो देखिए कौन कौन से हैं वो, sorghum, pearl, finger, foxtail, proso, little, barnyard, brown top, kodo, ठीक है। अगर आपसे कल एग्जाम में पूछ लें कि कोडो, ठीक है, कोडो पूछ लें, ब्राउन टॉप, ठीक है, brown top is the variety of, ठीक है, इज द वेराइटी ऑफ, तो आप उधर कंफ्यूज हो जाओगे एग्जाम में और सर पकड़ के बैठ लोगे, यार ये क्या पूछ लिया, ठीक है। तो ये वैरायटी है माइलेट्स, ठीक है। माइलेट्स न्यूज में इसलिए ही वो पूछेंगे, अदरवाइज वो नहीं पूछेंगे। अगर कोई राइस की वैरायटी न्यूज में है तो वो एग्जाम में पूछेंगे। आपको लगता है CDS, UPSC कुछ भी पूछ लेता है, तो वो कुछ भी नहीं पूछता है, जो न्यूज में होती हैं चीजें उससे ही रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में देखे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और कौन सी कंट्री ने एक्सप्लोर किया है कि हम एक्सेप्टेंस करेंगे RuPay and Mir payment cards for cross border transaction. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और डायरेक्ट क्वेश्चन आने के भी चांसेस हैं, क्योंकि इस टाइप के जो वर्ल्ड वाइड चीज़ें होती हैं भारत के साथ और जो इंपॉर्टेंट होती हैं वो आपसे डायरेक्ट एग्जाम्स में पूछी जा सकती हैं। फॉर एग्जांपल यूपीआई से रिलेटेड, ठीक है, जब यूपीआई करती है दूसरी कंट्री, फॉर एग्जांपल फिलीपींस ने एक बार करा था कुछ यूपीआई टाइप का, तो उस टाइम क्वेश्चन डायरेक्ट फ्रेम हुआ था आपके एग्जाम में, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो कौन सी कंट्री है जो cross border RuPay and Mir payment cards को एक्सेप्ट करेगी? तो वो है रशिया और इंडिया के बीच में ये एक्सेप्टेंस हुई है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। भारत और रशिया के बीच में ये डील हुई है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इससे और कुछ आपको याद नहीं रखना है। नेक्स्ट देखते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को। This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।